तो वैसे night of champions के प्रीमियम लाइव इवेंट के लिए ROMAN REIGNS का ऑलरेडी मैच कंफर्म हुआ है, लेकिन रोमन चैंपियन होने के बाद भी एक चैंपियनशिप मैच में कम्पीट कर रहे हैं, तो क्या रोमन के डबल मैचेस होंगे night of champions में? So hello everyone and welcome back to new video. अगर तुम लोग WWE को एक पुराने टाइम से फॉलो करते आ रहे हो तो night of champions WWE का एक ऐसा शो हुआ करता था जहां पर हर चैंपियन को फोर्सफुली सही लेकिन अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करना है। अगर आप डबल चैंपियन हो तब भी आपको दोनों चैंपियनशिप डिफेंड करनी पड़ेगी। ये सीन एक बार हमारे सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस के साथ में हो चुका, अगर तुम्हें याद होगा। एक बार उन्होंने सीना का फेस किया था, एक बार फेस किया था स्टिंग का सेम शो के अंदर। लेकिन क्या ROMAN REIGNS एक चैंपियनशिप मैच में ऑलरेडी है टैग टीम वाले। इसके अलावा रोमन का एक और मैच शो पर होगा या फिर नहीं, गंथर के अगले अपोनेंट को लेकर WWE के PLANS हो चुके हैं रिवील। एज का क्या HEEL Turn होने वाला है रिसेंटली SmackDown में हारने के बाद, और भी कुछ न्यूज एंड अपडेट तुम्हें जानने के लिए मिलेंगी इस वाली वीडियो में। So without wasting any time let's begin this video. लेकिन पहले वीडियो को हम लोग शुरू करने वाले रिसेंटली SmackDown के एडिशन की एक रिकॉर्ड और साथ ही में व्यूअरशिप के बारे में। तो देखो रिकॉर्ड काफी सिंपल है। रिकॉर्ड ये है कि WWE का जो रिसेंटली शो हुआ था वो नॉक्सविल के अंदर हुआ था, और अभी तक WWE के जितने भी इवेंट्स हुए, चाहे लाइव इवेंट्स हो या फिर रॉ SmackDown के शो हो, उनमें जितने भी शोज हुए हैं ना, नॉक्सविल के अंदर सबसे ज्यादा हाईएस्ट ग्रॉसिंग WWE event है, यानी कि सबसे ज्यादा जो कमाई है WWE ने इसी वाले अपने शो से की है। देखा जाए WWE की ऑडियंस जरूर कम हो रही है, लेकिन जो कंपनी है वो लगातार अपने रेवेन्यू के अंदर, अपने बेनिफिट्स के अंदर और ऊपर जा रही है, और नॉक्सविल ने कुछ इस तरीके से रिकॉर्ड भी बना डाला। लेकिन अब बात करें SmackDown के एपिसोड की रेटिंग्स या फिर व्यूअरशिप के बारे में, तो जो ओवरऑल व्यूअरशिप भी आई है रिसेंटली SmackDown के एडिशन की, वो पिछले हफ्ते मुकाबले ज्यादा आई है। इस हफ्ते व्यूअरशिप पहुंच चुकी है 2.068 मिलियन व्यूअर्स, जो कि पिछले हफ्ते जो रेटिंग्स है वह थी 1.976 मिलियन व्यूअरशिप। बात करें पहले घंटे के बारे में, पहले घंटे में रेटिंग आई है 2.048 मिलियन व्यूअर्स और दूसरे सॉरी पहले घंटे में व्यूअरशिप आई है 2.088 मिलियन व्यूअर्स और दूसरे घंटे में व्यूअरशिप आई है 2.048 मिलियन व्यूअर्स। तो देखा जाए SmackDown की रेटिंग 2 मिलियन से ऊपर ही है। शो पर काफी सारी चीजें हुई थी और मुझे लग रहा है WWE ने अच्छा खासा जो रेटिंग्स उन्हें मेंटेन करके रखा और शो पर ROMAN REIGNS भी थे, इसलिए दूसरे घंटे में भी रेटिंग्स डिक्लाइन होने का कोई ऐसा सीन बना नहीं। अब चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार Bobby Lashley के बारे में जुड़ी है। अगर तुमने रिसेंटली SmackDown के एडिशन देखा होगा, वहां Bobby Lashley बस्टेड ओपन हो गए थे मैच में अपने, उनके सिर के ऊपर से खून निकलने लग गया था, माथा वाथा माथा नहीं बल्कि एक्चुअल में उनका जो गंजा वहां पे एक कटवट लग गया था। तो इसको लेकर जो Bobby Lashley का अपडेट देते हुए नजर आए अपने ऑफिशियल Instagram अकाउंट के थ्रू, उनकी स्टोरी का स्क्रीनशॉट तुम लोग देख पा रहे होगे। यहाँ पर वो पूरा डालते हैं और लिखते हैं वेल डैम। अगर आप तुम ध्यान से देखोगे ऊपर उनके सिर के ऊपर गंजे पे थोड़े स्टिचेस वगैरह लगे हुए हैं, तो भाई यही वो स्पॉट है जहां पे एक्चुअल में उनके सिर से ब्लड आने लग गया था। And I hope Bobby Lashley को ज्यादा कुछ नहीं हो, जहां चोट ना लगी हो, एंड वो काफी जल्दी इस चीज से अब रिकवर भी करते हुए नजर आए। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार the rated R superstar Edge के बारे में जुड़ी है। रिसेंटली SmackDown के एडिशन के अंदर the phenomenal one AJ Styles qualify होते हैं। एज क्वालिफाई नहीं हो पाए night of champions के प्रीमियम लाइव इवेंट के लिए, लेकिन रिसेंट टाइम में कुछ अपडेट्स हैं सामने, उसके अकॉर्डिंग WWE वाले शायद प्लान कर सकते हैं एज का एक बार फिर से HEEL Turn. हाँ, रिसेंट टाइम में एज का बेबी फेस टर्न हुआ था जजमेंट डे को छोड़ने के बाद, लेकिन जो अपडेट्स हैं सामने ये रेसलिंग विद ब्लॉग की तरफ से आई है और उन्होंने बात रिवील की, मैं कंफर्म तो नहीं बता सकता हूँ, लेकिन अपडेट कुछ इस तरीके से है कि एक पॉसिबल एज का हील टर्न डिस्कस हो रहा है करंटली बैक स्टेज के ऊपर, यानी कि WWE वाले भी फिलहाल इसको पूरे तरीके से लॉक नहीं कर दे रहे हैं। स्टिल ये पार्ट डिस्कशन के अंदर कि एज को हमें एक बार फिर से हील सुपरस्टार बना देना चाहिए उनके रिटायरमेंट से पहले। आपके हिसाब से क्या बेस्ट ऑप्शन रहेगा एज की रिटायरमेंट के लिए? क्या उनका हील टर्न हो जाना चाहिए कंपनी के अंदर या फिर उन्हें बेबी फेस की तरह कंपनी से लेनी चाहिए रिटायरमेंट? फिलहाल जैसे मैंने कहा ये स्टिल प्लान्स डिस्कशन के अंदर है, कोई भी चीजें पूरे तरीके से 101% कंफर्म तो नहीं है। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी सेकंड लास्ट अपडेट की तरफ। इस बार एक current intercontinental champion the ring general Gunther के बारे में जुड़ी है। गंथर का सीन के करंटली कंपनी के अंदर वो मंडे नाइट रॉ के अंदर आ चुके हैं इस साल WWE ड्राफ्ट में। और बात करें अगर उनके अगले अपोनेंट के बारे में तो कंपनी ने रिसेंट टाइम में पूरी बैटल रॉयल अनाउंस कर डाली है। बैटल रॉयल होगी आने वाले मंडे नाइट रॉ के एडिशन के अंदर ही, और जो विनर होने वाला है वो नंबर वन कंटेंडर बनेगा गंथर की इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए। एंड यस, अगले हफ्ते गंथर भी एक बार फिर से वापसी कर रहे हैं अपनी मंडे नाइट रॉ के अंदर पूरी इंपीरियम के साथ में। सो लेट्स सी कौन जीता है इस पूरे बैटल रॉयल को। वैसे रॉ का रोस्टर भी अच्छा खास है, सो देखते हैं कौन अगला गंथर का अपोनेंट होने वाला है मंडे नाइट रॉ में। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। इस बार ये जुड़ी है हमारे undisputed champion the tribal chief the head of the table यानी कि Roman Reigns के बारे में। night of champions का जो प्रीमियम लाइव इवेंट है वो WWE का इस साल का सऊदी का शो होगा, जहां पर ऑलरेडी रोमन का मैच हो चुका है कंफर्म, बिकॉज पहली बार सैमी ज़ेन जाएंगे सऊदी अरेबिया, वो उनके साथ में होंगे हमारे केविन ओवेंस। ये लोग फेस करेंगे Roman Reigns and Solo Sikoa का, और ये मैच होने वाला है अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। तो बड़ा सवाल ये night of champions की जो थीम है वो तो ये रहती है ना कि एक सुपरस्टार को अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करना करना है। उल्टा Roman Reigns यहाँ पे तो अपने एक मैच के अंदर कंपीट कर रहे हैं। तो जो अपडेट्स हैं ये सामने उसके अकॉर्डिंग बताया जा रहा है बहुत हार्ड या फिर कह लो ना के बराबर ही चांस है कि जो Roman Reigns है वो डबल ड्यूटी पुल ऑफ करेंगे night of champions के शो के अंदर। Roman Reigns का सिंगल यही वाला मैच होने वाला है और बताया जा रहा है WWE अपना जो night of champions का गिमिक है या फिर जो उसका पूरा रिकॉर्ड है या फिर जो भी कह लो पूरा जो उसका आ, कह सकते हो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो Roman Reigns के लिए तोड़ती हुई नजर आएगी। और Roman Reigns चैंपियन होने के बाद भी इस साल night of champions के अंदर अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड नहीं करने वाले हैं। उल्टा जो Roman Reigns है वो एक मैच के अंदर कंपीट करेंगे, उल्टा एक Roman Reigns sorry championship match के अंदर कंपीट करेंगे और वो फेस करने वाले हैं सिंगल्स एक टैग टीम एक्शन के अंदर Kevin Owens and Sami Zayn का एक ही मैच रोमन का होने वाला है और Roman Reigns double duty pull off नहीं करेंगे। आपका क्या रिएक्शन है जब WWE वाले Roman Reigns and blood line की पूरी कहानी के लिए अपने जो पुराने पुराने night of champions के रिकॉर्ड से कि भैया हर बंदे को चैंपियनशिप डिफेंड करनी पड़ेगी, ये सभी ब्रेक करते हुए नजर आ रहे हैं। अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना कमेंट सेक्शन में। एंड तुम लोग क्या खुश हो कि Roman Reigns अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड नहीं कर रहा है बल्कि एक टाइटल मैच के अंदर उल्टा। चलो इस वाली वीडियो को मैं यहीं पर एंड कर रहा हूं। अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाली वीडियो को कर दो जल्दी से नीचे लाइक, लेकिन साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करना चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को भी करना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.